नमस्ते मित्रों ये मेरा दूसरा वीडियो है योगा अभ्यास वेदा अभ्यास के उपर मेरा पहला वीडियो बहुती संक्षिप्त में था ये वीडियो भी बहुती संक्षिप्त में रहेगा क्योंकि अभी तो मैं प्रेक्टिस कर रहा हूं दीरे दीरे जैसे ही नौलिज बढ़ेगी उसको सही तरह कैसे कैसे पैश करूँ वो मैं सिख लूँगा समझ लूँगा उसके चलते में उसके बाद ये सारे वीडियो में डीटिल्स में बनाऊँगा वापीस एक बार फिर से बनाऊँगा जिसमें मैं आपको बुक्स का पुरान का वेदा का रेफरेंस भी दूँगा ताकि आप भी अपने इंट्रेस्ट के मुताबिक उसको डीटिल्स में समझ सके पढ़ सके जान सके लोगों को बता सके ठीक है तो आज का मेरा वीडियो जो रहेगा ये वीडियो रहेगा सामानिय ग्यान यानि की जनरल नौलेज और वेदाब्यास के बारे में अपन सब लोग अमावसिया को जानते है जिसको गुजरात में अमास करके भी जानते है या तो इस्टन कल्चर में वेस्टन कल्चर में उसको नो मून डे भी बोलते है कि जिस दिन कोई मून नहीं निकलेगा ये जो वेदा को जानता है जो हिंदू कल्चर को जानता है कुछ जान नहीं सकता है, खाली वो वेशन कल्चर को फोलो करता है, इसलिए प्रभावित कर सकता है कुछ लोगों को, लेकिन नो मुन डे जैसा एक भी शब्द वेदा में, पुराण में किधर भी मेंशन नहीं हुआ है, क्योंकि वेदिक परमपराओं को जो जानता था, जो हि वेशन कल्चर में न्यू मुन डे भी बोलते है, एकादशी को, एकम को, न्यू मुन डे बोलते है, एकम को, सोरी, जिस दिन अमावस्या होती है, उसके बात का जो दिन रहता है, उसको एकम करके इंडिया में जानते है, उसको वेशन कल्चर में न्यू मुन डे बोलते है, ल वह compilation है, ऐसा नहीं है कि उसी दिन की invention है, वह उस दिन तो compiled हुआ था, उसके पहले तो वह काफी सालों तक परंपरा में रहा था चीज़ों, तब से लोगों को पता है कि new moon day जैसा एक भी day नहीं है, अमावसिया जो है, वह ऐसा नहीं है कि no moon day है, वह खली ऐसा है कि जबी चंद के रोशनी के तहट चंद्र इन्वेजिबल हो जाता है, चंद्र अपने को दिखाई नहीं देता है, उसके चलते अमावसिया महिसूस होती है, इसको बोला गया है अमावसिया, अमावसिया का जो आप संस्कृत वर्ड है, उसको आप दो पार्ट पर डिवाइड करेगे, तो एक है अमा और दूसरा है वस्या, वस्या मिन्स टुरिसाइट, अमा बोले तो एकी डिरेक्शन में, एकी अक्षांश के ऊपर, एकी लाइन में आप बोल सकते हो, तो यह जबी अमावसिया का दिन होता है, तो सुरज और चंद्र एकी अक्षांश पे होते हैं, एकी लाइन प्रुथवी बीच में रहती है और एक सेड में चंद्रा रहता है दूसरी सेड में सुर्यज रहता है और सुर्यज की पूरी रोश्नी चंद्रा के ऊपर पड़ती है जिसके चलते अपन फुल मुंडे जो वेश्न कल्चर में बोला जाता है अपन उसको पुर्णे मां बोलते है या तो पुनम बोलते है पुनम तो उसका मिनिंग यही है कि पूरा चंद्रा अपने को दिखाई देगा लेकिन जब आप पृत्वी से पुर्णे मां का दर्शन करते हो तो वो भी और फॉब आधर जिसके उपर रोष्णी प्रभाव कर सकती है वो अपने को पृत्वी पर से दिखाई नहीं देती है उस ठाइम पे टिके है तो और आप सब को पता भी रहेगा कि रोषणी की खुद की रोष–इन नहीं है सुरज की जो रोष्णी उसके ओपर गिरती है उस और एक ही अंक्षाश के उपर रहते हैं, तो सूरज की रोशनी में चंद्र की रोशनी, चंद्र ढख जाता है, जिसको अमावस्तिया कहते है, ठीक है, तो ये वेश्टन कल्चर तो कब से बोलता रहा था, कि ये न्यू मुन्डे है, ये नो मुन्डे है, तो ऐसा कोई वैदिक परमपरा को जानने वाला पहले से जानता था, कि चंद्र एक ही है, पृत्वी लोग से दिखाई देता है, वो चंद्र एक ही है, उसमें कोई बदलाव नहीं आता है, खाली रोशनी के प्रकोप या रोशनी को पढ़ती है, उसके चलते उसमें बदलाव दिखाई देता है, बदला मैसुस होता है बाकी चंद्र एक ही है पृत्विस लोक से दिखाई देने वाला ये वेदिक परंपरा वाले लोक बली भानतीन जानते हैं तो ये एक चीज हो गई दूसरी चीज हो गई जबी पहले के टाइम पे वेस्टन कल्चर माने की अंग्रेज लोक वो इतने गहर प्रभाओं में नहीं थे इतने रिसर्च भी नहीं हुआ था वहाँ पे कि ये सब सारी जो एस्ट्रोनोमी है जो शास्त्र है उसको वो लोग जान सके या उसको नोटिफाई कर सके या रिसर्च कर सके तभी अभी इंग्लेंड और इंडिया के बीच में साड़े पांच पांच पोनेशे का टाइम होता है सुर्योदे का टाइम तभी वहाँ पे बारा बरसता है और वो लोग ने इंडियन कल्चर को अबसर करते करते अपनी घड़ी बारा बज़े सेट कर दी कि जबी इंडिया में सुर्योदे होएगा हम लोग यहां पे नया दिन मनाएंगे क्य ठीक है उसके चलते वो लोग ने ब्लैंडली फोलो किया और करना भी शीए अपन भी काफी सारी चीज़े वहाँ से वेशन कल्चर से अडोप्ट करते है और फोलो भी करते जो अच्छी चीज़े है वैसे ही वो लोग ने बारा बज़े डे बदलने का चालू कर दिया लेकिन इंडियन लोगों ने जो वेदा को नहीं जानते थे वो लोगों ने बारा बज़े का टाइम ऐज नया दिन पकड लिया तो हिंदू कल्चर चानने वाले वैदिक परमपराओं को जानने वाले लोग भली भाती चानते है कि अपना नया दिन नया सुर्योज़े के साथ होता ह ना कि रात को बारा बजने के साथ ये बारा बजने वाली परमपरा इंडिया के साड़े 5 के बेस पे ले गई थी अंग्रेजो द्वारा जब अंग्रेजो आये तो उसकी घड़ी तो वही लेके आये थे तो लोग बारा बजने डिया चेंज कर लेते थे अपनी घड़ी के इसा यह बहुत बड़ी गलत फेमी है, आपको सही रास्तेपे, सही मार्क पे लेके नहीं जाने वाली है, इसको आप जबी भी समझ में आए, तुरंत इसको चींज करिए, और अपनी वेडिक परमपरा और हिंदू का जो शास्त्रा है, उसको अभ्यास करिए, और उसके साथ जुढ यह सुर्योदय के साथ ही विश करूँगा, ठीक है, यह चोटी सी बात है, लेकिन बहुत ही, आप किस रास्ते पे चल रहे हो, वो आपकी एक प्रभावश्वाली व्यक्तित्व या तो आपके उपर जो किस चीजों का प्रभाव है, उसको दर्शाती है, तो उसको आप ठीक करना बहुती आवश्यक है, बहुत लेट भी हो गया है, आगे काफी जनरेशन्स है, उसको अपने को यह चीज़े बता नहीं है, तो इस पे आप गोर करिएगा, ठीक है, दूसरी एक सामन्य बात है, वो बहुती सामन्य बात है, लेकिन बहुती माइनर रखती है, जैसे आज है थर्ड नवेंबर, मैं आपको बोलूँगा आज थर्ड नवेंबर है, तो आपको समझ में नहीं आएगा कि मून की स्थिती क्या रहेगी, भले मन्त जो वर्ड है, वो मून की जो गती विदियो है, उसके उपर डिसाइड हुआ है, उसका अबरंश वर्ड है मन्त, जो मू गती विदियो के उपर ही महिना दर्शाता है, जिसमें रुतु का काल भी आ जाता है, रुतु चक्र भी आ जाता है, सब चीजों को ध्यान में रखते हुए, वेदिक कल्चर का जो नया साल है, या तो रुतु चक्र है, या फिर गती विदियो मन्त के अंदर लखी गई है, तो थर्ड डमेंबर से आपको पता नहीं चलेगा मून की सिति क्या रहेगी लेकिन अगर कोई वेदा को जानता है वेदिक परमपराव को जानता है उसको बोलेंगे कि आज तीज है आज शुकलपक्ष के तीज है तो उसको समझ में आएगा कि अभी चरनक चंद्रकी आज तीस अज तीज है तो आज तीज है तो कल बीज रहेगी उसके बाद एकम रहेगा और फिर अमावस्या आएगी यह वेदिक परमपरावाला है लेकिन थार्ड नमेंबर से आपको बताने चलेगा कि मून की परिसेति क्या है तो भले उसका नाम नमींबर का महिना हे उसको मंत कहा जाता है मून की घटी विजियो के साथ चलता है वह लेकिन डेट चो उसकी है वो alignment अलाइमेंट में नहीं है, अलाइमेंट एक बहुत ही अच्छा शब्त है, आप सब लोग उसको समझते रहेंगे, तो यह दोनों चीज़ अलाइमेंट नहीं है, लेकिन यही चीज़ अडॉप्ट करते आये हैं, बड़्डे कभी है तो अपन वही बोलते हैं, थार नवंबर को 5 नवंबर को 10 नवंबर को, लेकिन यह चीज़ कभी नहीं बोलेंगे आपन की, आज शुक्न पक्ष के तीज है, तो इसको मेरा बड़्डे है, तो सारा चीज़ अलाइमेंट में है, वेदिक कल्चर के अंदर, तो यह सब चीज़े आपको जाननी बहुत ही ज़रूरी है, ज मेरे को साथ दिन के अंदर वापिस आजाना चाहिए, क्योंकि अगर अमावस्या रहेगी तो ओट आएगी, और पुरूरीमा रहेगा, बरती आ सकती है, जवार बाटा जिसको बोलते है, ठीक है, तो यह वेवस आ सकते है, जो काफी असंतुलित पैदा करता है पृत्वी के क्योंकि पृत्वी का गुरुत्वा कर्शन और चंदर का गुरुत्वा कर्शन एकदम नजलिक में रहता है, उसके चलते यह सब गतिविधिया होती है, इसलिए तो अमावस्या और पुरूरीमा के दिन, हिंदु कल्चर वाले, वेदिक परंपरा को जानने वाले फास्टिं उपजव करते है, ठीक है तो यह फिशर्मेंच भी छोटा सा चानता है कि आज सब्तमी है तो क्या करना है आज एकम है तो क्या करना है कल दूती है तो क्या करना है परसो तीज है तो क्या करना है ये सब चीज़े हम लोग को बताए नहीं जानी पड़ती है हमको सिर्फ अपना वेदा अभ्यास करना चाहिए वेदों में रुची रखकर उसका गहिन तर पर चले उसकी अपने को बहुत लंबे अर्स के बाद एक नाराज की नहीं रहेगी। मुझे बहुत ही अपसोस हो रहा है कि मैं इतने साल तीस साल तक में रात को बारा बज़े बड़े से लिवट करता रहा। या तीस साल बहुत ही चोटी टाइम है चोटा टाइम है कितने टाइम से अंदेर में रहेंगे ठीक है प्रकास को गले लगाईए वेदा अभ्यास को गले लगाईए वेदा को जानिए ठीक है इसके रिलेटेड कुछ भी आपको क्वेस्टन से या कुछ भी सुझाओ है तो डे